हेलो दोस्तों, नमस्कार। अभी हम बात करने वाले हैं आए दिन चर्चा में रहने वाले Vikas ecotech limited share की। चूँकि आप जानते हैं ये एक केमिकल सेक्टर की कंपनी है और इससे संबंधित जो भी चीज़ें पिछले कुछ दिनों में घटित हुई हैं उसके बारे में हम आपको वीडियो बना के तो समय समय बताते रहे हैं, लेकिन वर्तमान में अभी पिछले तीन चार दिनों में भी कुछ दो तीन न्यूज़ें निकल के आई हैं और ये जो बता रही हैं कि ये कंपनी जो है आपको भविष्य में मल्टीबैगर रिटर्न निकाल के दे सकती है। और जो न्यूज़ निकल के आई है उसमें एक जो न्यूज़ निकल के आई वो ये कि प्रमोटर जो हैं वो इसमें अपनी हिस्सेदारी बढ़ाने वाले हैं, उसके बारे में इन्होंने एक्सचेंज को बता दिया है। और दूसरी जो न्यूज़ निकल के आई है वो ये कि ये फंड रेजिंग करने वाली है क्यूआईपी के माध्यम से। इसके लिए उसने फ्लोर प्राइस तो तय कर ही दिया है, साथ ही साथ ये उसका ये भी निर्धारित कर दिया है कि कितने करोड़ का ये टोटल क्यूआईपी के माध्यम से फंड रेजिंग करेगी। इससे पहले जब हम वीडियो बनाए हैं इसके बारे में हम आपको थोड़ा सा हिंट दे दें तो उसमें आप आप जानते हैं कि ये जो कंपनी है पिछले पिछले एफआईआई ने इसमें लगभग पंद्रह परसेंट की अचानक होल्डिंग बढ़ा दी थी जून क्वार्टर में जब हम आपको बताए थे। उसके बाद इससे बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां जुड़ी जिसमें ओलेक्ट्रा ग्रीन का नाम शामिल था, पॉलीकैब का नाम था, शामिल था, खादी इंडिया का लिमिटेड का नाम शामिल था, रिलैक्सो का नाम शामिल था। ये सारी जो कंपनियाँ जब इससे जुड़ती चली गई तो इसमें हालांकि अभी भी यहाँ पर देख रहे हैं कि इसमें तेज़ी नहीं बनी हुई है। इसके अलावा इसमें लगातार आप देख रहे होंगे कि अच्छी खासी इसमें डिलीवरी भी उठाई जा रही है। इसके बारे में अभी हम आगे चर्चा तो करेंगे ही, लेकिन इसमें जो रिसेंट डेवलपमेंट हो रहे हैं उसको देखकर यही लगता है कि ये जो कंपनी अब अगर इसमें प्रमोटर होल्डिंग बढ़ जाती है और जिस तरीके से गर्ग साहब ने कहा है कि हम इसमें अच्छी खासी होल्डिंग बढ़ाएंगे, तो इसमें ये मान के चलिए इस कंपनी को रॉकेट बनने से कोई नहीं रोक सकता है। वर्तमान में ये अगर हम बात करें तो ये लगभग तीन रुपये के आसपास ये ट्रेड कर रही है। आज इसमें फ्लैट रिटर्न निकाल के दिया है जीरो परसेंट का। पाँच दिन में इसने अपने शेयर होल्डरों को लगभग पाँच परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया है। एक महीने में डेढ़ परसेंट का निगेटिव रिटर्न निकाल के दिया है। छः महीने की बात करें तो साढ़े पाँच परसेंट का के आसपास का रिटर्न निकाल के दिया है। वहीं एयरटेल रेट की बात करें तो तेरह परसेंट का निगेटिव रिटर्न निकाल के दिया है। वहीं अगर हम एक साल की बात करें तो लगभग साढ़े सोलह परसेंट का निगेटिव रिटर्न निकाल के दिया है। मैक्सिमम की बात करें तो इसने अपने शेयर होल्डरों को लगभग तीस परसेंट के आसपास का निगेटिव रिटर्न निकाल के दिया है। और ये आने वाले समय में ये जो निगेटिव रिटर्न आपको दिखाई दे रहा होगा, हो सकता है कि जिस तरीके से इसमें डेवलपमेंट हो रहे हैं वो आपको पॉजिटिव में दिख जाए, क्योंकि ये एक पेनी शेयर है। पेनी के शेयर के हिसाब से इसका जो फंडामेंटल है और जिस तरीके से रिसेंट डेवलपमेंट हो रहे हैं उसमें उसकी और पेनी के शेयर होते हैं उनकी तुलना में थोड़ा ठीक ठाक दिखाई देता है। न्यूज़ को डिटेल से देखने से पहले अगर हम आज के ट्रेडिंग सेशन की बात करें तो यहाँ पे आप देखिए इकतीस अगस्त को ये लगभग चार बजे के आसपास अपडेट हुआ है और इसमें लगभग साठ लाख शेयर के आसपास ट्रेडिंग हुई है, जिसमें से चौंतीस लाख से पैंतीस लाख शेयर के बीच में डिलीवरी के रूप में उठाया गया है। और ये जो बनते हैं वो लगभग सत्तावन से अंठावन परसेंट के बीच में बन रहे हैं, अर्थात किसी भी शेयर में अंठावन परसेंट के डिलीवरी उठाया जाना अपने आप में ये इन्वेस्टर को भरोसे को दर्शाता है। दूसरी बात ये कि इसमें लगभग 60 लाख शेयर की ट्रेडिंग होना अपने आप में इन्वेस्टर को एक अच्छा खासा मूव प्रदान करता है। अब हम बात करें पिछले डेवलपमेंट की, तो आप यहाँ पे देखिए कि 18 तारीख को जो न्यूज़ आई थी डेप्ट रिडक्शन से संबंधित हमने वीडियो बनाया था, उसको हम इसके इंड स्क्रीन में दे देंगे। उससे पहले भी न्यूज़ जो आई थी उसके बारे में हमने वीडियो बनाया है। साथ ही साथ इससे जो भी रिसेंट डेवलपमेंट हुए हैं उसके बारे में हमने जो भी वीडियो बनाया है उसको इसके इंड स्क्रीन में दे देंगे, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। इसके अलावा अभी जो छब्बीस तारीख को न्यूज़ आई है इसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं, वो भी डिटेल से चर्चा करने वाले हैं। जो बोर्ड मीटिंग हुई है उसमें क्या निर्णय लिया गया है और ये जो निर्णय हुआ है वो इकतीस अगस्त को आज ही इसमें कुछ और जो निर्णय होगा वो बोर्ड मीटिंग होगी उसके बारे में बताया जाएगा। और इसके साथ ही साथ ये 29 अगस्त का जो डेट बता रहे हैं उसमें क्या निर्णय लिया गया है इसके बारे में हम डिटेल से चर्चा करने वाले हैं। और चूंकि आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा है कि क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल प्लेसमेंट, अर्थात ये क्यूआईपी से संबंधित जो भी फंड रेजिंग करने वाले हैं उसके बारे में इसमें बताया गया है। तो चलिए बिना देरी किए हुए हम उसको देखने का प्रयास करते हैं। दोस्तों अब हम आगे पहले न्यूज़ पे, यहाँ पे आप देखिए 26 तारीख इस पे डेट पड़ी हुई है और ये बता रहे हैं कि जो एस्टिमेटेड बोर्ड मीटिंग है वो हेल्ड होने वाली है कब, इकतीस अगस्त को। चूँकि जब हम ये वीडियो बना रहे हैं तो इस समय अभी इसमें कोई अपडेट नहीं आया है कि इससे क्या कुछ, इसको अगर कोई भी अपडेट आता है तो इससे संबंधित हम वीडियो कल बना के आपको अपडेट कर देंगे। तो अगर हम इसमें बात करें तो इसमें आप देखिए कि इसमें जो निर्णय होने वाला है वो क्या होने वाला है कि ये जो प्रमोटर हैं विकास गर्ग जी, वो लगभग 350 मिलियन के आसपास जो शेयर हैं, जो तीन जिनकी वैल्यू 350 मिलियन है उसके खरीदने वाले हैं, अर्थात लगभग 35 करोड़ के शेयर जो है ये खरीदने वाले हैं और प्रमोटर के रूप में अपने आप को और मजबूत करने वाले हैं। तो इसमें जो सबसे बड़ा निर्णय होगा वो ये होगा कि उसमें देखते हैं आज के जो भी रिजल्ट निकल के आता है मीटिंग का उसमें क्या होता है। तो पहला न्यूज़ यही है कि इसमें जो है 35 करोड़ के जो शेयर है उस पर मुहर लगने वाली है इस मीटिंग में और ये जो विकास गर्ग जी हैं वो इसमें खरीदने वाले हैं। अब हम अगर दूसरे न्यूज़ की बात करें तो यहाँ पर आप देखिए ये उनतीस अगस्त का डेट पड़ा हुआ है और इसमें ये बता रहे हैं कि ये जो मीटिंग हुई थी उनतीस अगस्त को वो क्यूआईपी से संबंधित अर्थात क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल जो इन्वेस्टर होते हैं उससे संबंधित, उसमें 500 मिलियन अर्थात लगभग 50 करोड़ के फंड रेजिंग का जो मामला है वो साफ हो गया है और इसका जो फ्लोर प्राइस तय किया गया है वो 2.95 के आसपास तय किया गया है। और यही कारण है कि आप यहाँ पर देख रहे हैं तीन रुपये के आसपास ये जो शेयर है अभी उसी पे ये ट्रेड कर रहा है, कंसोलिडेट कर रहा है। जैसे ही ये चीज़ें सब क्लियर होंगी और ये सारे चीज़ें निकल जाएगा तो इसको आप जो है रॉकेट बनने से आप नहीं रोका जा सकता है। आप तो यहाँ पे आप देखिए जो उनतीस अगस्त का डेट है निकल के आया है उसमें इन्होंने बता दिया कि इसका फ्लोर प्राइस 2.95 के आसपास है और इसमें जो 500 मिलियन का यानी लगभग 50 करोड़ के आसपास का क्यूआईपी के माध्यम से फंड रेजिंग करने वाले हैं। हालांकि इनका जो प्लान था एक हज़ार मिलियन का था, लगभग 100 करोड़ का, उसमें से इन्होंने 500 मिलियन का तो ऑलरेडी रेज कर लिया है। यहाँ पे ये डिटेल से बता रहे हैं कि 500 मिलियन का इन्होंने रेज कर लिया है और जो 500 मिलियन बचा हुआ है उसको ये करने वाले हैं। और ये जो प्लान बनी थी वो 27 फरवरी 2023 को ये बना था। इसमें आप देखिए जो एक, एक हज़ार मिलियन के आसपास जो ये फंड रेजिंग का मामला उठाने वाले हैं, अर्थात फंड रेजिंग करने वाले थे, उसमें से 500 मिलियन तो इन्होंने कर लिया है और 500 मिलियन फिर से करने वाले हैं, अर्थात लगभग 50 करोड़ का फंड रेजिंग फिर से करेंगे क्यूआईपी के माध्यम से। और ये जो फंड रेजिंग हो रही है इसका मेन जो मोटो है वो है कि जो इन्होंने फाइनेंशियल ईयर 2023 से 24 के बीच में ये अपने आप को रखा बोल रहे हैं कि हम डेब्ट फ्री हो जाएंगे, उसके संबंध में ये बहुत बड़ा जो योगदान दे सकता है। और एक तरीके से अब देखेंगे आगे कि इससे ये कर चुकाने का प्रयास करेंगे और जैसे ही ये फंड रेजिंग होगी और कर चुकेगा ये कंपनी डेब्ट फ्री हो जाएगी। और जैसे ही डेब्ट फ्री होगी, और अभी आपको हम पिछले स्लाइड में बता रहे थे कि इसमें प्रमोटर भी अपनी होल्डिंग बताने बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं, तो ये एक तरफ तरीके से डेब्ट फ्री होना, उसके बाद प्रमोटर का अपना होल्डिंग बढ़ाया जाना, अपने आप में इस कंपनी को आगे बढ़ने से कोई नहीं रोकेगा, क्योंकि इसमें रिसेंट डेवलपमेंट भी बहुत अच्छे अच्छे लगातार हो रहे हैं। तो दोस्तों आप लोगों को बस यही दो न्यूज़ निकाल के आज देनी थी। और आप आज मीटिंग चल रही है उसका अगर कोई भी रिजल्ट आता है और उसमें कोई भी निर्णय लिया जाता है तो उसे डिटेल से बताने का प्रयास करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो दोस्तों ये रहा आज का वीडियो। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और घंटा दबाना तो बिल्कुल ना भूलें, ताकि नए वीडियो की जो अपडेट्स है आपको ऐसे ही समय समय पर मिलती रहे। जय हिंद दोस्तों।